उमर्द खालिद ने अपने बियानों में अपने लेखों में कोई ऐसी चीज नहीं कही है जो हमारे में से कई लोगों ने नहीं कही है Constitution को एक तरफ छोड़के वो काम करें जो political structure चाहता है जो RSS चाहता है जो मोधी चाहते हैं तो उसमें हमारा फाइदा होएगा आज मैं जो यहां पर बात कहना चाहता हूँ मैं बात किस दाइरे में कर रहा हूँ मैं पत्कार हूँ मेरा नाम है हर्तोर सिंग्भाल नाम से मेरे ओरिजिन सिक हैं बैसे मैं नास्तिक हूँ तो मैं किसी समधाय से नहीं जुड़ा हूँ ना किसी कौम से जुड़ा हूँ तो आज जो मेरे जैसे लोग हैं या जो देश में काफी हद तक जो आज जो कुछ हो रहा है उससे नाखुश है वो नाखुश क्यों है ये लड़ाई उनकी लड़ाई क्यों है और इस लड़ाई में सब को साथ अवाज उठाने की जरूरत क्यों है सेंतालिस में ही दो विजन थे भारत के एक तो हमारा समवधानिक विजन था कॉंस्टिटिउशनल विजन था जिसमें सिटिजन्शिप सब की बराबर राइट थी सब इकुल सिटिजन्स थे एक देश के कि दूसरी थी एक RSS की विजन था विजन क्या था उनने बार बार दुबारा दोराया है कहा है और आज उसे इंपोस कर रहे हैं वह विजन क्लियर था के हिंदूस और उनका हिंदूसे माइना ये है कि जो भी धर्म इस सब कॉंटिनेंट में पैदा हुए है उनको वो सब को हिंदू कहना चाहते हैं वो एक तरहे के सिटिजन होएंगे और बाकी खास करके मुसल्मान क्योंकि बार बार RSS के राइज में मुसल्मानों के अगेंस जो प्रोपगेंडा है वाइलेंस है और नियत है वो साफ रही है कि वो सेकंड क्लास सिटिजन रहेंगे और उसी को वो इंपोस करने में लगे हुए हैं और काफी हद तक आज वो सक्सीड कर गें तो तीन सार पहले जो हुआ जो रिजिस्टन्स होई जो सिटिजन शिप एक जो लागो करने पे उसमें एक ही दाइरे को बाहर रखा गया था खास करके मुसल्मानों को ये एक क्लियरली RSS के विजन का एक था जो इस देश पे इंपोस किया गया जो जो बीता है वहाँ पे बात अलिगर की जामिया की दिल्ली के नौर्थीस राइट्स की हुई है जो कुछ हुआ है राइट्स नहीं थे अगें वो परपेट्रेटेड वाइलेंस था जिसमें एक तपके पे दूसरे तपके का टैक था पुलीस की साहिता से पुलीस के समर्थन से पुलीस की मिलीवादा से और उसके बाद जो जस्टिस की प्रक्रिया चल रही है बात कई लोगों की हुई है उमर खालिद के साथ में कई बारी बैट के बात की है स्टेज़ भी शेयर की है और जो कुछ अमर खालिद ने कहा है उसका रिकॉर्ड आज तक अवेलिबल है अमर खालिद ने अपने बियानों में अपने लेखों में कोई ऐसी चीज नहीं कही है जो हमारे मेंसे कई लोगों नहीं कही है कोई ऐसा सोच, कोई ऐसा स्लोगन नहीं है जो हमारे में से कई लोगों ने नहीं कहा है फरक क्या है उमर खालिद और हम में कि हम लोग बाहर बैट के आज बात करें उमर खालिद नहीं कह रहा है क्योंकि उसका नाम एक मुसल्मान नाम है वारा नाम मुसलमान नाम नहीं है ये देश की साफ आज्ट की सच्चाई है और इस सच्चाई को implement करना इस सच्चाई को लागू करना ये सीधे police investigation से लागू होता है police के रवाइय से लागू होता है police के role से लागू होता है पर ये police का role ये रोल ना आज से शुरू हुआ है या ना तीन साल पहले से शुरू हुआ है ना ये आठ साल पहले दो चौदा से शुरू हुआ है इसको खास करके एक RSS के वर्ल्ड वियू में पूरी तरहे से लगा दिया गया है ये आज जादा सेंट्रिलाइस्ट है जादा एफिशन्ट है पर भारत में पुली स्टेट का अपरोच आज पहली बारी नहीं हो रहा है हमारे रिपोर्टर्स हैं जो जामिया में थे जो जेनियू में थे शाहिद हैं यहाँ पे वो आपको बताएंगे कि कश्मीर में पुली स् को इन्वेस्टिगेशन राइट्स जो शक्त बार बार इस्तवाल होता है दिल्ली के वाइलेंस को जो इन्होंने इन्वेस्टिगेट किया है जिन्होंने केसिस फाइल की है उनकी ट्रेनिंग किसने की थी उनके सीनियर आफिसर्स कौन से थे वो जो जूनियर थे तो चौरास जहां जहां गुजरात में पुलीस ने अदा कियाайтесь वो पुलीस वालों ने लोगों को नियक्ता किया था violence केरियाउट किया था जिन पुलीस वालों ने violence commit किया था उनके फाइदे हुए हैं अपने करियर्स में जिनोंने violence रोकने की कोशिश की थी उनके करियर पे धबे लगे हैं गुजरात में 2002 ने मुदी सरकार ने अमिट शाह ने आप बार बार जाके देख लीजे रिकॉर्ड्स के कि जहां जहां गुजरात में वाइलन्स रोकी गई है पुलीस ने जो काम किया है जो पुलीस को करना चाहिए था वो पुलीस अफसर्स पे वो कारवाई हुई है कि उनके करियर खराब हुए है जो जो पुलीस अफसर्स ने दंगे होने दिये थे दंगे में समर्थन किया था गुजरात के और आज में आज भी बिल्किस का केस लागू है कि गुजरात में जो फाइरिंग हुई थी firing थी ये targeted killings थी ये numbers किसी और तरीके से नहीं हो सकते थे इस background में जो दिल्ली में policing हो रही है जो यूपी में policing हो रही है और जो investigations आज हो रही है इस background के against देखना चाहिए कि एक ideological approach है एक superstructure है और उस ideology को implement करने वाले हैं वो जानते हैं कि हम constitution को एक तरफ छोड़ के वो काम करें जो political structure चाहता है जो R.S.S. चाहता है जो मोधी चाहते हैं तो उसमें हमारा फाइदा होएगा अगर हम constitutional lawy में चाहते हैं तो हमारा नुकसान होएगा ये एक added incentive है एक added motivation है जो कुछ यहां पे कहा गया है उसके अलावा कि उनमें भी वही बायस है जो society में है जो Islamophobia है एक जो communal thought process है जो specially और मैं नॉर्थ इंडिया में कहना चाहता हूँ कि नॉर्थ इंडिया भी इंडो गैंजिटिक प्लेन में जो खास करके जो है जो दब गया है वो उसमे आता है पुलीस में reflect होता है पर यह पूरा एक larger ideological process है और इस लड़ाई में जो आगे है वो बात सच है कि उनको लड़ना पड़ेगा पर यह लड़ाई एक समुदाई एक कौम नहीं लड़ सकता है यह हमारी पूरी देश की लड़ाई है पहले भी 84 में यह हुआ था कि 18 साल जो कुछ violence हुआ था जो कुछ pursuit of justice हुआ था जो भी misdirection था लोगों ने छोड़ दिया था कि यह सिखों की लड़ाई है इसमें हम क्यों शामिल होएं और वो गलतिया बार बार दोराएंगे तो जो पहले हुआ है वो फिर दोरा जाए जाएगा किसी और community के साथ किसी और समु मोज के हो रहा है और इसमें एक RSS की ideological process का implementation हो रहा है